मुधी सरकार ने नकसलियों के खिलाब जो लड़ाई नड़ी है उसका परड़ाम है कि नकसलियों के कबजे से बहुत सारा चेत्र नकसलियों चेत्र अब आजाद हो चुका है आज वहां पर सरकारी जो योजनाएं है उसका लाब ग्रामीनों को मिल रहा है अस्तर में आप देखे कि इस समय खेलों का आयोजन हो रहा है स्कूल अब बंद जो रहते थे वो अब पुराने जमाने की बात हो चुकी है मोधी सरकार ने नकसलियों के खिलाफ लड़ाई हर जगा लड़ी है और इसी लिए जिसको बोला जाता था कि ये जो लाल सलाम वाले हैं जो उनका लाल जो च्छेतर है रेड आतंक से जो प्रभावित च्छेतर है वो अब बहुत कम हो गया है आज ग्रह मंत्री अमिश्चा ने सीड़ी सीड़ी चेतावनी नकसलियों को दी है कहा है कि हत्या डाल दें और मुख्यधारा में लोट आएं तो सही है वरना सरकार ने दोजार चब्विस मार्च की तारिक तैय कर दी है कि तब तक हम नकसलवात को पूरतरे से खतम कर देंग महनुगों मेरे घर पर आये हैं मगर मैं रदय की गहराईों से बताना चाहता हूँ कि मेरे घर पर आज जो आप लोग कदारे हो इससे बड़ा कोई नहमन आने सकता इससे बड़ा कोई येफ्थी मेरे घर पर आने इस्वर ने किसी भी कारण से आपके जीवन में एक कट्णाई बेजी, दूप बेजा, सहन न हो पाए, इस प्रकार का दर्द भी बेजा है अपने जीवन में खड़ा होने का प्रयास कर रहे हैं और जो आपके जीवन में दूख और दर्द आया है, वो किसी और के जीवन में ना आए, इसलिए आप सब लोग प्रयास कर रहे हैं साथ अर्थ में पूरे देश और ग्रुमंत्राले की वर्षे, आपका यह उस्ता, होसला और आने वाले दिनों में बस्तर को सांट करने के लिए आपका जो अभियान है, इसको मैं मन पुर्वक हाथ जोड़ कर प्रणाम करता हूँ, इसका स्वाज़ करता हूँ मुझे पुरा विश्वास है कि विचारधारा के नाम पर जो लोग हत्यार उठा कर समाज में निर्दोष लोगों को हत्याय कर रहे हैं, नुकसान कर रहे हैं, वो सभी लोगों का दर्द जो आपके माध्यम से आप दिल्ली के गल्यारों में आया है, कई सारे आँख होते हुए भी आँख से अंधे और कान होते हुए भी कान से बहरे लोगों के आँख और कान खुलने का काम करेगा, उनको हाथ में अत्यार लेकर गुमते हुए लोगों का मानव अधिकार तो दिखता है, परन्तु उनके अतंक के कारण छोटे-छोटे बच्चे अपाही जोकर पुरा जीवन व्यतित करेंगे, किसी की माँ छिंगे, किसी का माप चला गया, किसी का सरीर का कोई अंग चला गया, उसके मानव अधिकार दिखाईनी उपड़ते हैं। खेर आपका प्रयास मिच्ची तुरू से परिणाम लाएगा और मैं कल ही मेरे सभी प्रयास करकर आपकी ये फिल्म, आपके साथ मेरी ये मुलाकात और आपका दर्ब पूरे भारत देश के साथ मेरे सोस्चल मीडिया एकाउंट से साजा करूँगा, ऐसा मैंने यहाँ बैठ कर मेरे मन में नीना किया, भायो बैनों जब आप आए हैं तब मैं आपको आस्वस्त भी करना चाहता हूं, कि गुरू मंत्राले का काम है समगर भारत के अंदर कानून का राज प्रस्तापीत, राजे सरकारों को साथ में रखकर देश की आंतरिक सुरक्षा को हम सुनिश्ची करें, और नक्सलवाद किसी भी प्रकार से, ना मानवता के लिए हित कारक है, ना देश की आंतरिक सुरक्षा के अनुकुल है, अता नरेंद्र मोदी जी ने तै किया है, कि इस नक्सलवाद को और नक्सलवाद के विचार को, दोनों को मुन समेथ हम इस देश से उखाड कर फ आंति को प्रस्टापिक करने है, चत्तिसगर की तरह कई सारे राज्यों में एक जमाने में नक्सलवाद ने पैर पसा रहे थे, पसुपतिनाद से तिरुपति तक का एक कॉरिडॉर की कल्पना करते थे, और अगर आप मूर कर देखते हैं, तो बस्तर के चार जिले छोड़क पूरे देश में नक्सलवाद को समाप्त करने में नरेंद्र मोधी सरकार को सफलता मिली हैं, और मैं आपके प्रदेश में कहकर आया हूँ, 31.3.2026 के दिन को नक्सलवाद को इस देश से आखरी सलाम करने का समय सुमिश्चित कर दिया गया है, मैं विश्वास दिलागा कि उसके पहले नक्सलवाद को समाप्त कर देंगे, आपके पास जो गटना हुई है, आपके साथ हुई है, आपके परिवार जनों को खोया है, आपके सरील का नुकसान हुआ है, आपके भविस्ट को रौंद बिया गया है, मैं इस्वर नहीं हूँ, मैं इसको वापिस नहीं कोई आपडा ना आए इस प्रकार की कठना ही ना आए और आज आप लोग आए हैं आप दिल्ली में अलग-अलग जगे पे जाकर प्रेज, मेडिया, एक्टिविस्ट सभी को मिलने वाले हैं अच्छा ही किया मेरा टाइम मागा मैं मानता हूँ उनकी सम्वेदना भी आपके लिए जगेगी मगर उनकी जगे न जगे भारत सरकार का घुरू मंत्रा लेवी अब तक जो आपके लिए योजनाय बनी हैं इस सारी योजनाओं को संदखित करते हुए भारत सरकार और 36 गड़ सरकार की सारी योजनाओं को संदखित करते हुए आपके समग्र विकास का आपके परिवार के समग्र विकास का एक बहुत अच्छा योजना लेकर हम एत्तीन महिने में ही आपके साथ आएंगे जिससे आपका जीवन बड़ा सरलता के साथ जा सके और आपके जीवन में आपको इसका मदद लिए शक्रिस गड़ सरकार ने एक विसाइस मदद मागी थी प्रदान मंतरी आवास योजना की सोचाले की बीजली वाले घर की इस सारी योजना को प्रदान मंतरी जीने घर कैबिनेट में ही एपरू कर दिया है और अब 36 गड़ सरकार के माध्यम से इस सारी योजना आप पर पहुंचेंगी परन्तु आपका जीवन सुमान के साथ जाए सुचारू रूप से जाए इसके लिए आपको क्या मेडिकल सहायता मिल सकती है रोजगारी के लिए क्या सहायता मिल सकती है कौन सी योजना के साथ आपको जोड़ा सहायता सकता है भारत सरकार का गुरू मंत्रालाई का नकसल प्रभाविक शेत्रों की चिंता करने वाला विभाग इसको अच्छे से देखेगा एक डिटेल योधना बनातर हम राज्य सरकार को साथ में लेकर नकेवल बस्तर देज भर में नकसल वाद के कारण जिन जिन लोगों का नु हत्यार लेकर मैदान में उते हूं उनको एक संदेश भी देंगे कि मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है जिसके साथ इस्वर की कुपा होती है इसको कोई कुछ नहीं कर सकते हैं नकसल वाद में इतने सारे लोगों को जीवन को उजाड़ा है आंकरे सूस का कागज पर जब देखते हैं तब इसमें वेजना की वाचा नहीं होती है मगर जो भुक्त भोगी है जिसने दूख को जेला है उनको मिलते हैं देखते हैं तो वाचा ही अपने आप बहरे कानों तक भी पहुणती है और आखे भी खोल देती हैं आज आप सभी लोग आ रहे हैं आपक के भविश्य के बहतर जीवन के लिए निश्ची तुरुप से 36 गर सरकार और केंदर सरकार दोनों एक कारेकम लेकर आएंगे और हम इसको आगे बढ़ाएंगे मैं फिर सेकवार आपको आस्वस्त करकर जाता हूँ कि अगले सई एक सवा साल के अंदर हम नकसलवाद को समाप कर देंगे और अपिल भी करता हूँ कि आप कानून के सामने आत्मसमरपन करिए हथ्यार छोड़ दीजे अपने आपको सरंडर करिए और नौर्थिस कस्मिर कई जगे पे कई लोग हथ्यार छोड़ कर मेंस्ट्रिम में आये हैं आप भी आईए आपका स्वाधत है परंतु अ समवेदनाए आपके साथ आपके परिवार के साथ हैं और आपके आने वाले जीवन को सुगम और सुनिश्चीत बनाने के लिए मेरे से यह था संभव हर प्रयास में करूंगा अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके